Hello friends, welcome to Indianstudy. Indianstudy पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Gk का टेस्ट लेकर के आया हूं, जो कि आपके आने वाले एग्जाम यूपीएसआई के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूंगा और उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना होगा। साथ ही साथ इस वीडियो की पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्ति कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं और देख लेते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन आपके सामने, ओजोन के स्तर के मापने की इकाई क्या है या ओजोन परत को मापने की इकाई क्या है, जल्दी बताइए। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? ओजोन परत को मापने की जो इकाई है वो है डॉप्सन, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। ओजोन परत को मापने की इकाई क्या है सर? डॉप्सन। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों आपके सामने, संगमरमर इनमें से किस प्रकार की चट्टान के रूपांतरण से बनता है? जल्दी बताइए, संगमरमर इनमें से किस प्रकार की चट्टान के रूपांतरण से बनता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? चूना पत्थर, पहला option correct. Next question sir आपके सामने, इनमें से किसे प्रकृति की किडनी भी कहा जाता है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? प्रकृति की किडनी किसे कहते हैं? आर्द्र भूमियों को, जो वेटलैंड स्थल होते हैं उनको। उन्नीस सौ उनतीस के शारदा अधिनियम द्वारा लड़कियों के विवाह की आयु निर्धारित की गई कितनी? तो सही आंसर हो जाएगा आपका 14 ईयर। प्रेजेंट में 18 वर्ष है, लेकिन ये शारदा अधिनियम वाली बात हो रही है उन्नीस सौ उनतीस वाली, तो 14 ईयर थी। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। आर्थिक निष्क्रमण सिद्धांत को किसने प्रतिपादित किया था? तो ये दादा भाई नौरोजी ने प्रतिपादित किया था। तीसरा ऑप्शन करेक्ट है। निम्नलिखित में से किसे ओवेन मेरिडिथ के नाम से भी जाना जाता था? लिटन को। चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट, लॉर्ड लिटन को। चैंपियन ऑफ the अर्थ पुरस्कार किस संस्था द्वारा दिया जाने वाला पुरस्कार है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका यूएनईपी, यानी कि इस क्वेश्चन का तीसरा ऑप्शन बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। यूएनईपी की बात करें तो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, जिसकी स्थापना जो है वो उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी। भारत के किस राज्य में सर्वाधिक बाघ पाए जाते हैं? तो किस राज्य में पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश। तीसरा ऑप्शन करेक्ट। वर्ष 2027 तक भारत सरकार द्वारा कितने गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा प्राप्त करने का लक्ष्य रखा गया? तो सही आंसर हो जाएगा आपका 275 गीगावाट। दूसरा ऑप्शन करेक्ट। उत्तर प्रदेश के राजस्व का सबसे बड़ा भाग प्राप्त होता है, तो राज्य जीएसटी व वैट से प्राप्त होता है। वैट यानी कि वैल्यू एडेड टैक्स, ठीक है, पहला ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है? खेल के सामान के लिए लखनऊ, यही गलत है क्योंकि खेल के सामान के लिए मेरठ प्रसिद्ध है उत्तर प्रदेश का, ना कि लखनऊ, है ना। तो यहाँ पर पहले ही ऑप्शन जो है वो गलत सुमेलित है। उत्तर प्रदेश में तेल शोधन कारखाना कहाँ पर है एकमात्र?
तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? मथुरा। पहला ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका C E R T dot in का संबंध किससे है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? तो ये जो है वो एक साइबर सुरक्षा है, यानी कि इस क्वेश्चन का दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा। इसका पूरा नाम है computer emergency response team of India. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, रुधिर किस प्रकार का ऊतक है? ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है। रुधिर एक संयोजी ऊतक का उदाहरण है, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, अयोध्या में निर्मित होने वाले राम मंदिर की ऊंचाई कितनी होगी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा सर? एक सौ इकसठ फीट, यानी कि दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या होगा सर? करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नई शिक्षा नीति के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और जो सही है वही आपको बताना है। नई शिक्षा नीति को जुलाई 2020 में कैबिनेट द्वारा मंजूरी प्रदान की गई, बिल्कुल सही है। इसमें शिक्षा पर जी जीडीपी का फोर प्रतिशत खर्च करने का लक्ष्य रखा गया है, ये आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर? करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि चार प्रतिशत नहीं जो है छः प्रतिशत लक्ष्य रखा गया है, ना कि चार प्रतिशत। ठीक है, तो दूसरा तो गलत हो जाएगा, पहला सही है। लेकिन वो कह रहा है शोध को बढ़ावा देने के लिए नेशनल रिसर्च फाउंडेशन की स्थापना की जाएगी, ये भी सही है। पहला और तीसरा सही है, तो पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। लाफर वक्र का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? तो ये कर राजस्व व कर की दर से है, पहला ऑप्शन करेक्ट है। निम्नलिखित में से थोक मूल्य सूचकांक में सबसे ज्यादा भारांश किसका है? तो सही आंसर आपका क्या हो जाएगा? विनिर्मित वस्तुओं का, दूसरा ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अमेरिकी पत्रकार जो महात्मा गांधी के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान उसके साथ भारत भारत आया था, तो वह कौन थे? तो वो थे लुइस फिशर, पहला ही ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। किसान क्रेडिट कार्ड योजना का प्रारंभ कब से किया गया? तो ये उन्नीस सौ अंठानवे से उन्नीस सौ निन्यानवे के मध्य या इस दौरान किया गया, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से कौन सा एसिड चींटी के काटने में मौजूद होता है? तो सही आंसर हो जाएगा फॉर्मिक एसिड, पहला ऑप्शन करेक्ट। मई 2021 में फ्लोरिडा में आयोजित उनहत्तरवीं मिस यूनिवर्स प्रतियोगिता 2020 में मिस यूनिवर्स चुना गया किसको? तो सही आंसर हो जाएगा एंड्रिया मेजा को, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। दंड प्रक्रिया संहिता की किस धारा में अन्वेषण को परिभाषित किया गया? तो किस धारा में किया गया? धारा दो जा में, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। किस मामले में यह अभी निर्धारित किया गया कि यदि अभियुक्त गंभीर प्रकृति के अन्य मामले में अंतर्ग्रस्त है तो उसकी जमानत को रद्द किया जा सकता है? तो किस मामले में यह कहा गया? उमर उस्मान चामड़िया बनाम अब्दुल, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट। निम्नलिखित में से किसके द्वारा दोष सिद्ध का निर्णय या दोष सिद्धि का निर्णय देने पर अपील केवल दंड के परिणाम या वैधता के बारे में हो सकती है?
सत्र न्यायालय और महानगर मजिस्ट्रेट बिल्कुल सही। प्रथम श्रेणी न्यायिक मजिस्ट्रेट या द्वितीय श्रेणी न्यायिक मजिस्ट्रेट उपरोक्त सभी आपका बिल्कुल सही आंसर होगा। भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा पति या पत्नी के जीवन काल में पुनः विवाह या द्वि विवाह के लिए दंड का प्रावधान करती है? तो सही आंसर होएगा धारा चार सौ चौरानवे, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से क्या घोर उपहति की श्रेणी में आएगा? किसी भी अंग या जोड़ का विच्छेद, ये आएगा, बिल्कुल आएगा। अस्थि या दांत का भंग या विसंधान, ये भी आएगा। दोनों में से किसी नेत्र की दृष्टि या अस्थायी विच्छेद, ये भी आएगा। उपरोक्त सभी आपके बिल्कुल सही आंसर होंगे। सरकारी स्टाम्प का कूटकरण करने के लिए अधिकतम कितना दंडादेश दिया जा सकता है? तो सही आंसर हो जाएगा आजीवन कारावास, पहला ही ऑप्शन करेक्ट है। मूक साक्षी द्वारा लिखकर या संकेतों द्वारा दिया गया साक्ष्य किस साक्ष्य की श्रेणी में आएगा? जो बोल नहीं सकता, मूक का मतलब होता है जो बोला नहीं, जो, जो, जो बेचारा बोल नहीं सकता। तो सही आंसर होगा मौखिक साक्ष्य, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से किस मामले में उच्चतम न्यायालय ने यह अभी निर्धारित किया कि सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 की धारा छियासठ का संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक का, का उल्लंघन करती है, इसलिए असंवैधानिक है? किस वाद में यह बोला गया या किस मामले में यह बोला गया? श्रेया सिंघल बनाम भारत संघ मामला, तीसरा ऑप्शन करेक्ट। इस यातायात संकेत का अर्थ क्या है देख लीजिए। तो सही आंसर हो जाएगा प्राथमिक उपचार सेवा उपलब्ध है, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट है। भूमि अर्जन, पुनर्वासन व पुनर् पुनर्व्यवस्थापन में उचित प्रतिकर और पारदर्शिता अधिकार अधिनियम 2013 कब प्रवृत्त हुआ? तो एक जनवरी 2014 को प्रवृत्त हुआ, तीसरा ऑप्शन करेक्ट है। निम्नलिखित में से अल्पवय कौन है? तो सही आंसर होगा 20 वर्ष से कम आयु का व्यक्ति, पहला ही ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट होगा। अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम उन्नीस सौ नवासी की किस धारा में ऐसे लोक सेवक को उसके कर्तव्यों की उपेक्षा के लिए दंड का प्रावधान है जो अनुसूचित जाति या अनुसूचित जनजाति का सदस्य नहीं है? तो सही आंसर हो जाएगा धारा चार में, दूसरा ऑप्शन करेक्ट। बाल विवाह प्रतिषेध अधिनियम 2006 की कौन सी धारा यह प्रावधान करती है कि बालक के रूप में संविदाकार पक्षकार के विकल्प पर बाल विवाह शून्यकरण है? तो धारा तीन, पहला ही ऑप्शन करेक्ट। उच्चतम न्यायालय ने निम्नलिखित में से किस मामले में यह अभी निर्धारित किया कि सरकारी नौकरियों में प्रोन्नति के लिए जाति को आधार बनाया जाना अनुच्छेद सोलह चार का उल्लंघन है? तो सही आंसर होगा भारत संघ बनाम वीरपाल सिंह चौहान, पहला ऑप्शन करेक्ट। निम्नलिखित में से किस मामले में उच्चतम न्यायालय ने भारतीय दंड संहिता की धारा 303 को असंवैधानिक घोषित कर दिया? मिट्टू बनाम पंजाब राज, तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। संविधान का कौन सा अनुच्छेद उच्चतम न्यायालय की परामर्शदात्री अधिकारिता का प्रावधान करता है?
तो सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 143, दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से संविधान का कौन सा अनुच्छेद संघ और राज्यों में राजस्व वितरण की व्यवस्था करता है? तो कौन सा आर्टिकल ऐसा करता है? तो सही आंसर हो जाएगा आपका अनुच्छेद दो सौ अड़सठ, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन कि किस संविधान संशोधन द्वारा संविधान में दसवीं अनुसूची जोड़ी गई? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे। तो दोस्तों ये थे आपके 40 Gk के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट करवा दिए। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में तो सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह के वीडियोज़ आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।